कुंभ के मेले में सबसे ज़्यादा कुछ आकर्षित करता है तो वो होते हैं naga sadhu. हर अर्ध कुंभ और महाकुंभ में naga sadhu अपनी टोलियों में नजर आते हैं। ये naga sadhu शरीर पर भभूत लपेटे, नाचते गाते, डमरू ढपली बजाते अलग ही दिखते हैं। लेकिन जैसे ही कुंभ का मेला खत्म होता है तो naga sadhu उसी रात अचानक गायब हो जाते हैं और दूसरे दिन किसी को दिखाई नहीं देते। आखिर कहाँ चले जाते हैं ये sadhu जो फिर कहीं नहीं दिखते? आखिर ये कहाँ से आते हैं? कैसी है इनकी रहस्यमयी दुनिया? आइए जानते हैं इनके बारे में सब कुछ। जैसे ही सिंहस्थ खत्म होता है तो naga sadhu घने जंगल के रास्ते से यात्रा करते हुए निकल पड़ते हैं। माना जाता है कि ये देर रात में अपनी यात्रा शुरू करते हैं, जब लोग नींद की आगोश में होते हैं। इंसानों में इनका अधिक आमना सामना ना हो, इसलिए ये यात्रा के दौरान किसी गांव या नगर में नहीं बल्कि जंगल और वीरान रास्तों में ही डेरा डालते हैं। यही कारण कि ये आते या जाते हुए किसी को नजर नहीं आते और बाकी के दिनों में नागा संन्यासी हिमालय और अन्य पहाड़ों और निर्जन जंगलों की गुफाओं में बैठकर तपस्या में लीन हो जाते हैं। ये आमतौर पर एक गुफा में कुछ साल रहते हैं और फिर दूसरी गुफा में चले जाते हैं। किसी को मालूम नहीं होता कि वो इन दिनों कहाँ और क्या कर रहे होंगे। कई बार बहुत से naga baba इन दिनों सन्यासी वस्त्र भी धारण कर गमन करने लगते हैं। वहीं कुछ निवस्त्र बाबा गुप्त स्थानों में जाकर तपस्या करते हैं। इन दिनों वो जड़ी बूटी और कंदमूल के साथ जंगलों और पहाड़ों पर होने वाली खाने की चीज़ों से अपना पेट भरते हैं। वे घूमते भी रहते हैं, लेकिन इतने गुप्त तरीके से कि किसी को पता नहीं चल पाता। कुछ naga sadhu झुंड में निकलते हैं तो कुछ अकेले ही यात्रा करते हैं। कई बार ये जिस तरह गुफाओं में बैठते हैं उसमें कई कई दिनों तक भूखे प्यासे भी बैठे रहते हैं। naga sadhu एक जगह पर ज़्यादा दिन तक कभी नहीं रहते। कुछ सालों तक एक गुफा या जंगल में रहने के बाद वो फिर दूसरी गुफा या जंगल में चले जाते हैं। इसी कारण उनके गुप्त स्थानों का किसी को भी पता नहीं चलता। अखाड़ों में ज़्यादातर naga sadhu हिमालय, काशी, गुजरात और उत्तराखंड में रहते हैं। अगर आप पहाड़ी राज्यों में भ्रमण पर जाए तो आपको कई आश्रम या रास्ते भी दिखाई देंगे। मसलन ऋषिकेश से नीलकंठ जाने पर वहाँ आपने कई और भी मंदिर या मठ देखे होंगे। बस इन्हीं पहाड़ियों पर नागाओं का भी बसेरा होता है। अगर आप ऋषिकेश गए होंगे तो आपने इस बात पर गौर किया होगा और नहीं तो कभी जाए तो ज़रूर कीजिएगा।